नमस्कार दोस्तों, आज के इस video में हम लोग different type of pumps के बारे में बात करेंगे। अभी आजकल हम टाइप्स ऑफ इक्विपमेंट के बारे में बातचीत कर रहे हैं। ऑलरेडी हमने फ्लो मीटर के डिफरेंट टाइप्स के बारे में बातचीत किया और उसके बाद हमने different type of shell and tube heat exchangers के बारे में बातचीत किया। आज के इस video में हम लोग Type of Pumps के बारे में बात करेंगे। ये one of the most important topic है interview point of view और रिटन एग्जाम में भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसका यूज बहुत ज़्यादा है, हर जगह यूज होता है, रिफाइनरी में, पेट्रोकेमिकल में, इवन हाउस होल्ड में यूज़ होता है, छोटे छोटे इंडस्ट्री में यूज होता है। तो इसका यूज इतना ज़्यादा है इसलिए इसका इंपॉर्टेंस भी उतना ज़्यादा है। अब क्या है कि जो Pumps है ना, Pumps के बारे में ऑलरेडी मैंने बहुत सारे video अपलोड कर रखे थे, जैसे Cavitation के बारे में, NPSH के बारे में, उसका Pump का ट्रबल शूटिंग कैसे करते हैं रिफाइनरीज में। तो एक तरह से हायर लेवल के जो <laughs> टॉपिक है ना ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं, बट जो बेसिक लेवल है कि कौन सा Pump कैसे, वो उसका working principle क्या है वो रह गया था, और कौन सा Pump का एप्लीकेशन कहाँ पे होता है, एक Pump और दूसरे Pump में डिफरेंस कैसे है जिसके आधार पर एप्लीकेशन में डिफरेंस हो जाता है, ये बेसिक कंसेप्ट रह गया था। तो उसको आज डिस्कस करते हैं क्योंकि ऑलरेडी बहुत डिमांड आ रही थी कि types of pump के बारे में डिस्कस करना चाहिए, तो उसको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। बाकी जो इससे जो हायर लेवल कंसेप्ट है, मतलब जो cavitation, NPSH, pump performance curve, characteristic curve, ये क्या बोलते हैं सिस्टम कर्व, इसके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। उसका video का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वो playlist भी देख सकते हैं, बल्कि आपको देखना चाहिए क्योंकि वो सारे टॉपिक भी interview point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो एनीवे आज की इस video में हम लोग Type of Pumps के बारे में बात कर रहे हैं। तो Type of Pumps जो है बेसिकली दो टाइप का होता है, एक positive displacement pump और दूसरा होता है डायनेमिक Pump। दोनों दो डिफ, दो ब्रॉड कैटेगरी इसलिए है क्योंकि दोनों का ये पूरे positive displacement pump में जितने Type of pump है ना वो एक similar type of working principle है, और डायनेमिक Pump में जितने Type of pump है उसका एक different type of working principle है। तो एनीवे अब यहाँ positive displacement pump जो है ना वो भी दो तरह का होता है, एक Reciprocating Pump होता है, दूसरा Rotary Pump होता है। Reciprocating Pump में क्या होता है कि फ्लूइड का मूवमेंट जो है ना एक तरह से आगे पीछे होकर के, अ, मतलब, अ, बेसिकली positive displacement pump जो होता है ना वो क्या होता है, उसमें, उसमें फ्लूइड को एक क्लोज वॉल्यूम में इंट्रैप करते हैं और फिर उस वॉल्यूम का बाउंड्री, अ, मूव करके पंपिंग एक्शन होता है। तो अगर बाउंड्री का मूवमेंट Reciprocating, अ, मूवमेंट है, आगे पीछे होकर के हो रहा है, तो उसको Reciprocating Pump बोलते हैं। और अगर बाउंड्री का मूवमेंट इस तरह से है कि Rotary मूवमेंट की वजह से बाउंड्री का मूवमेंट हो रहा है तो उसको Rotary Pump बोलते हैं। दोनों का बारे में जब हम उसको ड्राइंग बना करके बताएंगे तो अच्छे से समझ में आ जाएगा। अभी एक ब्रॉडली, अ, एक समरी ढंग से आप Types of Pump समझ लीजिए, उसके बाद फिर हम, अ, एक एक Pump के बारे में उसके working principle के ऊपर आते हैं। ठीक है, अब Reciprocating Pump भी तीन तरह का होता है, piston pump, plunger pump, diaphragm pump. ठीक है, Rotary Pump कितने तरह के होते हैं? पांच तरह के, lobe pump, vane pump, peristaltic pump होता है, Screw Pump होता है, Gear Pump होता है। ठीक है, इसके अलावा डायनेमिक Pump में भी Centrifugal Pump जिसमें मोस्टली फ्लूइड का मूवमेंट रेडियल होता है, उसके अलावा एक्सियल Pump होता है, मिक्स Pump होता है।
एक्सियल फ्लो, मिक्स फ्लो, और कुछ स्पेशल टाइप के पंप होते हैं जैसे जेट पंप, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पंप। तो अब देखिए इसमें रिफाइनरी में कौन-कौन से पंप यूज में आते हैं उसके बारे में बात करें। रिफाइनरी में Gear पंप होते हैं, Screw पंप होते हैं, ठीक है, Diaphragm Pump होता है, प्लंजर पंप होता है, पिस्टन पंप होता है, इसके अलावा Centrifugal Pump होता है, ठीक है। तो हम लोग जो रिफाइनरी में जो यूज होते हैं उसके बारे में ही काफ़ी डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। ये Peristaltic Pump और लोब पंप के बारे में भी थोड़ा बात करेंगे क्योंकि ये बहुत ही सिंपल पंप है और दूस-, दूसरे इंडस्ट्री में यूज होता है। हमने जितना देखा है उसमें इधर रिफाइनरी में इतना यूज होता नहीं है। तो अभी हम एक एक, अ, Type of pump का working principle समझते हैं और समझते हैं कि उसमें क्या खासियत है और किस खासियत की वजह से वो दूसरे पंप से डिफरेंट है, ठीक है। अब जो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डायनेमिक पंप, जो Centrifugal Pump है। Centrifugal Pump जो है वो वाइडली यूज्ड पंप है इन रिफाइनरीज। मतलब आप कह सकते हो कि मोर देन 90% पंप जो होता है वो Centrifugal Pump होता है और ये सबसे ज़्यादा यूज में होता है और इसलिए Centrifugal Pump का जो working principle है वो समझना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी हो जाता है। उसमें क्या होता है कि एक शाफ्ट होता है, शाफ्ट के ऊपर इम्पेलर लगे रहते हैं। अब इम्पेलर्स, मेरा ड्राइंग थोड़ा अच्छा नहीं है लेकिन आप लोगों ने ज़रूर डायग्राम देखा होगा। मैं इम्पेलर्स को ऐसे बना रहा हूँ और इम्पेलर जो है बेसिकली ऐसे होता है, एक शाफ्ट के यहाँ पे अंदर शाफ्ट चला जाएगा और उसमें जो ब्लेड्स होते हैं, बैकवर्ड का ब्लेड बना देता हूँ, सॉरी, ठीक है, ऐसे ही बनाना पड़ेगा, ऐसे बनाना पड़ेगा, ऐसे बनाना पड़ेगा। हम्म। तो अभी ये भी जो ये देखिए ना, ये इम्पेलर्स है, उसमें क्या होता है कि Centrifugal Pump में एक इम्पेलर होता है जो शाफ्ट के ऊपर अटैच रहता है, ठीक है। अब ये इम्पेलर जो ना मोटर द्वारा घुमाया जाता है, मोटर से जब घूमता है ना तो फ्लूइड को क्या करता है कि centrifugal एक्शन, जैसे इधर मान लीजिए ये फ्लूइड है और फ्लूइड का जो इनलेट है, मान लीजिए सक्शन है, तो यहाँ से फ्लूइड अगर सक कर रहा है, यहाँ पे एक छोटा सा श्राउडेड पार्ट समझो, यहाँ से अंदर फ्लूइड घुसा और फ्लूइड घुसा ना तो उसमें क्या होता है, मोशन से centrifugal एक्शन से फ्लूइड को वो centrifugal एक्शन से वो एनर्जी इंपार्ट करता है और फ्लूइड जो है वो बाहर की तरफ मूव करता है, ठीक है। और जब फ्लूइड जब बाहर की तरफ मूव करता है इस इम्पेलर के थ्रू, तो जब बाहर की तरफ मूव करता है ना तो बाहर जो रास्ता होता है ना उसके दो तरह दो ऑप्शन होते हैं। एक तो डिफ्यूजर वेंस बाहर लगे रहते हैं, तो फ्लूइड जैसे ही इधर से बाहर निकला, इधर से बाहर निकला, ऐसे डिफ्यूजर वेंस लगे रहते हैं, ठीक है। इसको डिफ्यूजर वेंस बोलते हैं, डिफ्यूजर वेंस, ठीक है। अब डिफ्यूजर वेंस जो है उसमें क्या होता है कि एरिया बढ़ जाता है। एरिया बढ़ने के कारण वेलोसिटी जो है वो घट जाती है और प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है। फिर से सब बोलता हूँ, आप देखो इसका एक आ, क्या करने के लिए एनिमेशन वीडियो देख लेना। आ, शायद मैं बहुत अच्छे से ड्राइंग तो मेरी अच्छी नहीं है इसलिए मैं बता नहीं पा रहा हूँ, आप समझो मैं फिजिकली ऐसे बताता हूँ। फ्लूइड क्या होता है कि पंप के में सक्शन में आई में सक हुआ और वो क्या होता है Centrifugal एक्शन से घुमा और Centrifugal एक्शन के फ्लूइड को बाहर फेंका और वो क्या है एनर्जी प्रोवाइड किया, वेलोसिटी बढ़ गया और फ्लूइड का थोड़ा प्रेशर भी बढ़ गया। अब क्या है कि पंप से हमने मेनली प्रेशर बढ़ाने का काम चाहिए, तो क्या है कि उस वो हाई वेलोसिटी के फ्लूइड को हम लोग फिर ऐसे ले जाते हैं कि ज़्यादा एरिया बढ़ा दिए, एरिया बढ़ाने से वेलोसिटी घटेगा और फिर प्रेशर बढ़ जाएगा, ठीक है। अब वो एरिया बढ़ाने का दो तरीका है, एक तो डिफ्यूजर वेंस होते हैं, डिफ्यूजर वेंस, और दूसरा ये भी हो सकता है कि जो केसिंग होता है जिसके अंदर इम्पेलर है ना, केसिंग मान लो ये इम्पेलर्स है, ठीक है, ये के, और उसके बाद केसिंग जो है, केसिंग का जो डायमीटर है, केसिंग का डायमीटर वही बहुत बढ़ते जाता है, आप समझो ऐसे है, तो मतलब फ्लूइड जो भी बाहर आया उसका एरिया घटते गया और एरिया घटने से प्रेशर बढ़ गया। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। फ्लूइड जो है वो पंप के आई में इंटर किया, इंटर करने के बाद उसको Centrifugal एक्शन लगा, एक्शन के कारण वो बाहर की तरफ मूव करेगा। जब वो बाहर की तरफ मूव करता है तो उसका वेलोसिटी भी बढ़ता है और थोड़ा प्रेशर भी बढ़ता है। फिर उसके बाद फर्दर जब इम्पेलर से जब बाहर आ जाता है तो उसका एरिया हम लोग बढ़ाते हैं, एरिया बढ़ाने से वेलोसिटी फर्दर ड्रॉप होता है और प्रेशर फर्दर बढ़ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से पंप के थ्रू प्रेशर बढ़ाया जाता है। एरिया बढ़ाने का दो मैकेनिज्म है, डिफ्यूजर वेंस होते हैं, वेंस ऐसे होते हैं कि इधर से कम एरिया में निकला और बाहर एरिया बढ़ गया तो उधर वेलोसिटी घट जाता है, या फिर केसिंग का ही इस तरह से कॉन्फ़िगरेशन रहता है कि एरिया कम से ज़्यादा होता है, ठीक है, और इस वजह से क्या होता है कि प्रेशर बढ़ जाता है। तो ये मैकेनिज्म है Centrifugal एक्शन के द्वारा फ्लूइड जो है बाहर फेंक रहा है। अब इसमें क्या होता है, सक्शन कैसे होता है कि जो भी फ्लूइड अंदर घुस अंदर घुसा उसको Centrifugal एक्शन से बाहर फेंका तो क्या अंदर फिर आई के पास जहाँ पे एंट्रेंस है वहाँ पे कैविटी क्रिएट होगा यानी वैक्यूम क्रिएट होगा, तो फिर वो और फ्लूइड भी सक करेगा, ठीक है। मैकेनिज्म समझ में आ गया। जो भी फ्लूइड अंदर घुसा उसको Centrifugal एक्शन से बाहर फेंका, तो जब बाहर फेंका तो अंदर कैविटी जैसा होगा, वैक्यूम जैसा होगा, तो फिर फिर आगे फर्दर फ्लूइड सक करेगा। तो इसलिए जो Centrifugal Pumps होते हैं ना वो बहुत हाई वॉल्यूम पंप कर सकते हैं, हाई वॉल्यूम पंप कर सकते हैं। क्यों हाई वॉल्यूम पंप कर सकते हैं? क्योंकि जितना ज़्यादा आप आगे मान लो रेजिस्टेंस कम करोगे, जितना ज़्यादा आप रेजिस्टेंस कम करोगे तो उतना ज़्यादा फ्लूइड जैसे बाहर जाएगा अंदर वैक्यूम क्रिएट होगा सक्शन आई के पास और वहाँ पे और फ्लूइड घुस जाएगा, घुस करके बाहर ज़्यादा जाता रहेगा। तो इस तरह से जो है ना बहुत हाई वॉल्यूम प्रोड्यूस कर सकता है। तो ये Centrifugal Pump का फ़ायदा है। अब अब इसके बारे में एक और चीज़ देखिए, जो Pump परफॉर्मेंस कर्व मैंने बताया था उसको आपने ध्यान दिया होगा। Pump परफॉर्मेंस कर्व जो होता है Centrifugal Pump का वो ऐसे होता है, हेड वर्सेस क्यू, हेड और क्यू का कर्व ऐसे होता है। अब यहाँ पे देखो ये जो कर्व है ना, ये हर एक Pump, हर एक डिफरेंट टाइप ऑफ फ्लूइड के लिए सेम ही होता है, यानी कोई सा भी फ्लूइड लो Pump का परफॉर्मेंस कर्व ये सेम रहेगा, हेड वर्सेस क्यू। अब जो भी टाइप ऑफ फ्लूइड लोगे उसका डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर दो, रो जी एच हो जाएगा, तो इतना आपका डेल्टा पी हो जाएगा Pump के थ्रू। इसका मतलब जो भी Pump फ्लूइड कर रहा है, पंपिंग कर रहा है Centrifugal Pump, उसका डेंसिटी अगर बहुत कम हो जाएगा तो pressure develop by centrifugal pump बहुत कम हो जाएगा, ठीक है। इसी वजह से अगर मान लीजिए कि Centrifugal Pump है, जैसे ये Centrifugal Pump है और इसका ये डिस्चार्ज है, ठीक है, यहाँ पे एक एनआरबी होता है, फिर एक वाल्व होता है डिस्चार्ज वाल्व। अब अगर मान लो कि फ्लूइड इस तरह से है कि ये नीचे से सक्शन ले रहा है, ये सक्शन है, सपोज करो ऐसे सक्शन है, तो उस केस में क्या होगा कि अगर मान लो कि ये Pump ऐसा है कि पहले खाली था, कुछ भी नहीं था, मतलब एयर था, अब एयर था तो अगर इस, इस Pump को अगर हम चालू कर देंगे तो क्या होगा, वो एयर को Centrifugal एक्शन से बाहर फेंकने की कोशिश करेगा, बाहर फेंकने की कोशिश करेगा तो वो प्रेशर कितना डेवलप कर पाएगा, बहुत कम, क्योंकि एयर का डेंसिटी बहुत कम होता है। तो एयर का डेंसिटी बहुत कम होगा तो बहुत ही कम प्रेशर डेवलप कर पाएगा, और बहुत ही कम प्रेशर डेवलप कर पाएगा तो आगे लाइन में अगर प्रेशर ज़्यादा होगा तो ये बाहर फेंक ही नहीं पाएगा, ठीक है। और जब बाहर फेंक नहीं पाएगा तो अंदर फिर वैक्यूम क्रिएट नहीं होगा तो और, और, और वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड सक नहीं कर पाएगा, समझ रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, Centrifugal Pump में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है कि अगर Pump पहले से फिल्ड नहीं है, वो एयर से फिल्ड है, तो उसमें क्या दिक्कत होगा कि वो Pump जो है वो नीचे से कोई भी फ्लूइड को सक नहीं कर पाएगा क्योंकि एयर बाहर नहीं हो पाएगा। इसीलिए ऐसे पंपों में प्राइमिंग करना पड़ता है। प्राइमिंग मतलब क्या होता है कि Pump के अंदर से एयर निकाल करके लिक्विड फिल कर दो। तो प्राइमिंग मतलब क्या, बाहर से कहीं लिक्विड लाओ या दूसरा ही कोई Pump चल रहा है उससे इधर लिक्विड लाओ, लिक्विड पहले भर दो और लिक्विड भरने के बाद Pump चालू करोगे तो क्या होगा, जैसे ही Pump चलेगा वो लिक्विड पे, लिक्विड से तो अच्छा खासा प्रेशर डेवलप करेगा, अच्छा खासा प्रेशर डेवलप करेगा तो बाहर चला जाएगा डिस्चार्ज लाइन में, और डिस्चार्ज लाइन में बाहर चला जाएगा तो यहाँ फिर से वैक्यूम क्रिएट होगा तो और Pump सक, फ्लूइड सक कर लेगा। तो ऐसे प्रोसेस को प्राइमिंग बोलते हैं। हालांकि आजकल बहुत सारे Pump ऐसे होते हैं जिसमें ये सक्शन लाइन में नॉन रिटर्न वाल्व होता है, जैसे ही Pump बंद करोगे तो ये क्या होगा कि अ-, अंदर का जो फ्लूइड है वो नीचे ड्रॉप नहीं होता है, तो ऐसे Pump को सेल्फ प्राइमिंग Pump भी बोलते हैं। तो एनीवे, तो यहाँ पे Centrifugal Pump के बारे में अगर इतना बात समझने, समझ गए तो यहाँ से हमारी क्या बात निकल के आती है, एक बात निकल के आती है कि Centrifugal Pump high volume of fluid को पंपिंग के लिए यूज होता है। दूसरा, Centrifugal Pump में प्राइमिंग की ज़रूरत आती है, हालांकि सेल्फ प्राइमिंग Pump भी अवेलेबल है बट मोस्टली प्राइमिंग की जरूर-, ज़रूरत आती है।
अब ये प्राइमिंग वाला कंसेप्ट ऐसा है ना कि हमने पहले भी बात किया था जब सीरीज ऑफ लेक्चर बता, बता रहे थे Pumps के बारे में, तो मैं बताया था कि मोस्टली रिफाइनरीज में जो Pump होते हैं ना वो किसी वेसल से पंपिंग लिया जाता है, Pump जो है वो नीचे रहता है, वेसल ऊपर रहता है, तो ऐसे चांसेस बहुत कम होते हैं कि प्राइमिंग का ज़रूरत पड़े, क्योंकि जो जैसे ही Pump को आप लाइन अप करोगे ना तो ऊपर से लिक्विड आके भर जाता है, ठीक है। तो और अंदर का एयर जो है उसको हम लोग वेंट करके, अंदर से एयर वेंट करके केसिंग ड्रेन में या कहीं पे खोल दिया तो प्राइमिंग का उतना दिक्कत नहीं आता है। प्राइमिंग का मेनली दिक्कत आता है जब नीचे से Pump को सक्शन लेना होगा। एनीवे, अब हम बात करते हैं positive displacement pump के बारे में। अब positive displacement pump में क्या होता है कि मान लो कि पिस्टन Reciprocating Pump के बारे में बात कर रहे हैं, positive displacement में Reciprocating Pump के बारे में बात कर रहे हैं। तो Reciprocating Pump में मान लीजिए कैसा है कि उसमें एक पिस्टन होता है, ये आपका जो डायग्राम बना है ये basically piston type of pump के बारे में बना है, ठीक है। हाँ, अभी देखिए इसमें क्या है कि इसमें सक्शन वाल्व और डिस्चार्ज वाल्व, ठीक है, ये आपका सक्शन वाल्व है और डिस्चार्ज वाल्व है, ये दोनों जगह एनआरबी लगे रहते हैं। डिस्चार्ज वाल्व में एनआरबी यानी चेक वाल्व लगे रहते हैं, नॉन रिटर्न वाल्व जिसमें सिंगल डायरेक्शन में फ्लो हो सकता है। अब इसमें ये जो है ना, ये Pump, ये पिस्टन है, इसका मूवमेंट आगे पीछे होता है। तो मैंने बताया था ना positive displacement pump कैसे काम करता है, उसमें फ्लूइड को, फ्लूइड को एक वॉल्यूम में, फ्लूइड को बेसिकली क्लोज वॉल्यूम में लेते हैं और उसका क्लोज वॉल्यूम का बाउंड्री चेंज करके हम लोग पॉजिटिवली डिस्प्लेस करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर, अगर फ्लूइड जो है यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे ये देखिए ये पोजीशन में फ्लूइड को एक तरह से आप समझो कि ये पिस्टन का मूवमेंट जैसे होगा ना, पिस्टन का मूवमेंट जैसे ही ये पीछे की तरफ होगा तो पीछे की तरफ होगा तो एक तरह से समझो कि फ्लूइड का बाउंड्री जो है चेंज हो गया, एक्सपेंड हो गया, और एक्सपेंड होने से यहाँ वॉल्यूम कम होगा, सॉरी यहाँ प्रेशर कम हो जाएगा। और जैसे ही प्रेशर कम होगा ना, तो मान लो ये सक्शन लाइन है ना, सक्शन लाइन से क्या होगा कि जैसे ही प्रेशर कम होगा तो ये सक्शन का प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा इधर अंदर के प्रेशर से, तो क्या होगा ये एनआरबी खुल जाएगा, ये एनआरबी खुल जाएगा तो सक्शन हो जाएगा, ये पूरा का पूरा जैसे पीछे जाता जाएगा गैस इसमें अंदर भरती चली जाएगी, गैस या लिक्विड भरती चली जाएगी।
फिर उसके बाद जब ये सेकेंड टाइम जब ये आगे की तरफ मूव करता है तो आगे की तरफ मूव करता है तो वही जो जो गिवन वॉल्यूम में है उस वॉल्यूम का बाउंड्री चेंज हो रहा है, आप समझ रहे हैं। तो वो उसी को और आगे उस लिक्विड को पुश करता जाएगा, तो पुश करने से क्या होगा, उस लिक्विड का प्रेशर बढ़ता चला जाएगा। और लिक्विड का प्रेशर जब बढ़ता चला जाएगा तो क्या होगा कि यहाँ का प्रेशर जैसे ही बढ़ेगा तो ये एनआरबी तो बंद हो जाएगा, ये एनआरबी ऊपर जाके कि यहाँ पे बंद हो गया। और जैसे ये बंद हुआ और दूसरा क्या हुआ, यहाँ प्रेशर बढ़ने से ये वाला जो एनआरबी था जो कि पहले अभी यहाँ तक बंद था वो खुल जाएगा और खुलने के कारण लिक्विड जो है वो बाहर आ जाए बाहर आ जाएगा, तो ये डिस्चार्ज हो जाएगा। इसमें खेल जो है वो एनआरबी का, देखो पहले वाला जो एनआरबी था वो ऐसे था, पहला वाला जो एनआरबी था वो ऐसे था, मतलब पिस्टन ये जो इनलेट के साइज से यहाँ पे बड़ा है। तो क्या है कि जैसे ही इधर अंदर का प्रेशर ज़्यादा होगा ना, ये ये एनआरबी जाके ऊपर पूरा सट जाएगा, तो ऊपर सट जाएगा तो फिर सक्शन बिल्कुल जीरो हो जाएगा। और जैसे ही प्रेशर कम होगा इधर का धक्का दे करके इस एनआरबी को खोल देगा। जो डिस्चार्ज वाला एनआरबी था वो ऐसे था, वो बाहर की तरफ इसका इसका जो ये बड़ा वाला साइज है बाहर, बाहर की तरफ समझो। तो उसमें क्या है कि जैसे ही प्रेशर इसके अंदर कम होगा तो बाहर का फ्लूइड प्रेशराइज करके इसको वाल्व को बंद कर देगा, और जैसे ही इधर अंदर जो है प्रेशर बढ़ेगा तो ये प्रेशर धक्का देके इसको खोल देगा। तो ये चेक वाल्व की मदद से इनलेट और आउटलेट होता है। अब इसमें positive displacement pump का मेन फंडा यही है कि कोई भी लिक्विड है ना, उसका अगर मान लो एक वॉल्यूम वॉल्यूम में इंट्रैप लिक्विड है और उस लिक्विड को अगर आप कंप्रेस करोगे ना तो उसका प्रेशर बढ़ जाएगा, और उस लिक्विड को एक्सपेंड करोगे ना तो प्रेशर घट जाएगा। दैट्स वेरी सिंपल कि एरिया, मान लो कि वॉल्यूम आप कोई भी लिक्विड है उसको आप दबा रहे हो, कंप्रेस कर रहे हो, तो एक तरह से उसका डेंसिटी चेंज हो जा रहा है, डेंसिटी बढ़ जा रहा है, है ना। क्या होता है जनरली, देखो कोई भी प्रेशर मतलब क्या होता है, मतलब वाल्व के ऊपर मॉलिक्यूल्स कितना फोर्स लगा रहे हैं पर यूनिट एरिया। तो अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बढ़ जाएंगे तो फोर्स भी बढ़ जाएगा, फोर्स बढ़ने की वजह से प्रेशर भी बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए आप देखो कि अगर लिक्विड का वॉल्यूम जो है ना वो चेंज करते हैं ना, तो अब चूंकि लिक्विड ऑलरेडी उसमें लिक्विड का जो है इनकम्प्रेसिबल फ्लूइड होता है, तो इसका मतलब क्या है, उसका थोड़ा सा भी वॉल्यूम चेंज करने से प्रेशर बहुत सूट करता है। इसलिए अभी कभी-कभी आप देखो कि कोई भी वेसल का अगर हाइड्रो टेस्ट करते हैं तो एक बार वेसल जब तक फिल नहीं है तब तक तो आप भरते जाओ, आसानी से भर रहा है, लेकिन जब एक बार वेसल फिल हो जाता है ना तो उसमें दो चार लीटर भी पानी एक्स्ट्रा लगाओगे तो प्रेशर बहुत सूट करता है। इसीलिए ये जो पंप है ना, ये सारे जो पंप है ना, इसमें खास बात क्या है कि यहाँ पे प्रेशर बहुत ज़्यादा हो सकता है, ठीक है। तो ये जो है हाई हेड प्रेशर के लिए डिजाइन होता है, हाई हेड इसमें डेवलप हो सकता है। Centrifugal Pump में क्या है कि आप Centrifugal एक्शन से थोड़ा सा प्रेशर बढ़ा और फिर उसको एरिया जितना आप बढ़ाओगे उतना वॉल्यूम वेलोसिटी कम होकर के प्रेशर फर्दर बढ़ेगा, ठीक है। वहाँ पे वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो सकता है क्योंकि जितना बाहर निकालता जाएगा उतना अंदर खींचता जाएगा, जितना बाहर निकालता जाएगा उतना ज़्यादा, तो वहाँ हाई वॉल्यूम हो सकता है। यहाँ पे क्या है कि हेड बहुत ज़्यादा हो सकता है क्योंकि जो लिक्विड आ रहा है उसी को वो क्या कर रहा है, कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, एक तरह से एक्सपेंड कर रहा है, तो प्रेशर घट रहा है तो अंदर सक कर रहा है और फिर उसी को पूरा एक तरह से वॉल्यूम को कॉन्ट्रैक्ट करके प्रेशराइज कर दे रहा है, तो वो बहुत हाई प्रेशर तक ले जा सकता है, ठीक है। तो हाई हेड हो, हो, हो सकता है। इवन गैसेस के केस में भी वही बात है, गैसेस केस में भी जब वॉल्यूम कम होगा तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बढ़ जाएंगे उस गिवन एरिया में, तो फिर प्रेशर बहुत बढ़ जाएगा, हाई हेड के लिए होगा, ठीक है। उसके बाद इसमें दूसरा एक और ख़ास बात देखिए, दूसरा बात ये है कि इसमें जैसे जब आपका पिस्टन का मूवमेंट हो रहा है तो पिस्टन जब पीछे की तरफ जा रहा है तो उस समय क्या हो रहा है कि डिस्चार्ज एनआरबी जो है, ये डिस्चार्ज एनआरबी जो है वो आपका क्लोज रह रहा है। क्यों? क्योंकि अंदर का प्रेशर जैसे घटा, डिस्चार्ज लाइन में प्रेशर ज़्यादा है, वो क्या करता है इस वाल्व को जाके बंद कर दे रहा है। तो जब जब ये पिस्टन पीछे की तरफ मूव कर रहा है तो डिस्चार्ज हो ही नहीं रहा है, समझ समझना। हालांकि एक ही मिनट में बहुत बड़ी आगे पीछे होगा तो डिस्चार्ज कंटिन्यूसली एक तरह से होगा, बट आप अगर माइन्यूटली लेवल पर देखो तो जब ये पीछे की तरफ जा रहा है उस समय डिस्चार्ज नहीं हो रहा है, और जब ये आगे की तरफ मूव हो रहा है उस समय डिस्चार्ज हो रहा है। यानी डिस्चार्ज फ्लो जो है वो कांस्टेंट नहीं है, बट कि उसमें पल्सेशन है। पल्सेशन मतलब डिस्चार्ज फ्लो कम ज़्यादा, कम, कम ज़्यादा डिस्चार्ज फ्लो मतलब क्या है कि फ्लूइड एक टाइम आ रहा है, एक टाइम डिस्चार्ज लाइन में घुस रहा है, एक टाइम नहीं घुस रहा है, एक टाइम घुस रहा है, एक टाइम नहीं घुस रहा है, तो एक पल्सेशन होगा। और जो भी स्टीम रेट्स हैं यानी प्रेशर में भी पल्सेशन होगा, क्योंकि अगर डिस्चार्ज लाइन में जो भी डिस्चार्ज लाइन तो भरा हुआ है उसी में एक्स्ट्रा फ्लूइड जब दोगे तो वहाँ प्रेशर बढ़ जाएगा, जब एक्स्ट्रा फ्लूइड नहीं दोगे तो प्रेशर घट जाएगा, यानी प्रेशर का एक पल्सेशन होगा। तो यहाँ Reciprocating Pumps में ये प्रॉब्लम है कि वहाँ पे पल्सेशन होगा, तो यहाँ पे हेड ज़्यादा मिलेगा, पल्सेशन का इशू होगा, pulsation, pulsation of flow and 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 pressure very minutely time पे देख रहे हैं। अब इसलिए लोगों ने सोचा कि यहाँ पे पल्सेशन का इशू है तो एक काम करते हैं, ऐसा करते हैं कि जब ये एक तरह से बोलो कि सक्शन वाला स्ट्रोक पे जा रहा है तो उस समय डिस्चार्ज नहीं हो रहा है तो इसलिए पल्सेशन हो रहा है, तो ऐसा करते हैं, एक काम करते हैं, इस ये जो सिलेंडर, सिलेंडर है ना उसमें दो दो सक्शन वाल्व बनाते हैं, एक दो सक्शन वाल्व बनाया और उसी तरह डिस्चार्ज भी दो बनाया। अब क्या होगा, और ये आपका पिस्टन, ठीक है, ये आपका पिस्टन है। अब क्या होगा, अभी आप सोचो, जैसे ही पिस्टन पीछे की तरफ मूव करेगा, तो जैसे ही पिस्टन पीछे की तरफ मूव करेगा यहाँ पे वॉल्यूम, यहाँ पे प्रेशर कम होगा, यहाँ पे सक्शन लेगा, सक्शन लेगा, ठीक है। But at same time, same time जब इधर जाएगा तो इधर का प्रेशर तो बढ़ेगा, क्योंकि इधर का वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है तो इधर का प्रेशर बढ़ेगा, तो यहाँ पे डिस्चार्ज होगा। फिर जब, जब पिस्टन इस साइड आगे की तरफ मूव करेगा तो आगे की तरफ मूव करेगा तो यहाँ का वॉल्यूम कॉन्ट्रैक्ट होगा तो यहाँ का प्रेशर बढ़ेगा, यहाँ का प्रेशर बढ़ने से इधर डिस्चार्ज होगा। तो एक तरह से समझ रहे हो ना कि जिस टाइम पे इस साइड सक्शन ले रहा है उसी टाइम पे दूसरे साइड डिस्चार्ज हो रहा है, तो इस तरह से पल्सेशन घट गया। ऐसे Pumps को जिसमें दो दो इनलेट और दो दो, मतलब दोनों साइड इनलेट, अ, सक्शन और डिस्चार्ज हो रहा है, उसको डबल एक्टिंग Pump बोलते हैं। और पहला वाला जो था वो सिंगल एक्टिंग Pump होता है। तो Reciprocating Pump भी सिंगल एक्टिंग भी हो सकता है, डबल एक्टिंग भी हो सकता है। चलो ये एक ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन ये भी हो सकता है कि एक ही पिस्टन की जगह पे दो दो पिस्टन लगा दो। तो क्या है, मान लीजिए एक पिस्टन है, दो, दो मान लो दो सिलेंडर लगा दो, ठीक है, और सक्शन और डिस्चार्ज लाइन को ऐसे करो कि यहाँ पे एक एनआरबी है, यहाँ पे एक एनआरबी है, यहाँ पे एक एनआरबी है, ये डिस्चार्ज एनआरबी, ये डिस्चार्ज एनआरबी है, और ये सक्शन एनआरबी, ये सक्शन एनआरबी। अब क्या है कि इस तरह से करो कि पिस्टन, एक पिस्टन जब आगे जाए तो दूसरा पिस्टन पीछे चला जाए, इस तरह से मूवमेंट करोगे तो ऐसे मूवमेंट में क्या होगा, जैसे ही ये आगे जाएगा ये वाला तो Pump डिस्चार्ज कर रहा है और उस टाइम ये पीछे जा रहा है, ये वाला Pump, ये वाला मैंने सिलेंडर सक्शन कर रहा है। ऐसे Pump को डुप्लेक्स Pump बोलते हैं। डुप्लेक्स Pump यानी दो तरह के हो सकते हैं। ऐसे Pump जिसमें दो सिलेंडर दो पिस्टन हो तो उसको डुप्लेक्स Pump बोलते हैं, और ऐसे Pump जिसमें सिंगल सिलेंडर सिंगल पिस्टन हो उसको सिंप्लेक्स Pump बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पल्सेशन कम करने का दो तरीका हो सकता है। Simple simplex pump single acting को सिंप्लेक्स Pump डबल एक्टिंग बना दो, पल्सेशन कम हो जाएगा, या सिंप्लेक्स Pump को डबल, अ, डुप्लेक्स Pump बना दो तो भी पल्सेशन कम हो जाएगा। एनीवे, इसके अलावा पल्सेशन डम्पनर भी होते हैं, डिस्चार्ज लाइन में एक डम्पनर लगा दिया जाता है ताकि पल्सेशन कम हो पाए। तो एनीवे, तो यहाँ पे हाई हेड के बारे में बात की और साथ में पल्सेशन का बात हुआ। अब एक तीसरा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट ही Centrifugal Pump को positive displacement pump से डिफरेंस करता है, ठीक है। ये कंसेप्ट क्या है वो ये है, आप यहाँ पे ध्यान देखो दो, हमने हेड के बारे में बात किया कि ये बहुत हाई प्रेशर तक डेवलप कर सकता है। एट द सेम टाइम अब इसमें देखो कि ये तो बहुत गड़बड़ हो गया ड्राइंग, ठीक है, ताकि हाँ ये ऐसे है। अभी, अभी इस पे ध्यान दीजिएगा, ये पिस्टन है आपका। अभी एक चीज़ आप देखिए कि पिस्टन का मूवमेंट जो है ना कितनी बार आगे पीछे होगा वो तो इसके रोटरी मोशन जिस मोटर से कनेक्टेड है उसके आरपीएम पे डिपेंड करेगा। वो मोटर में एक आरपीएम होगा और वो फिर वो Gear बॉक्स से कनेक्ट होकर इसका मोशन को, रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है। तो आगे पीछे जो हो रहा है उसका रेट सेम है, इसको मतलब बोलें कि स्ट्रोक रेट जो है वो सेम है, स्ट्रोक रेट फिक्स है अगर फिक्स आरपीएम का मोटर से कनेक्टेड है तो, ठीक है।
और कितना वॉल्यूम जो है ये एक स्ट्रोक में लेगा, खींचेगा, वो भी फिक्स है, क्योंकि जिस जितना अगर ये पीछे जाएगा, अगर वो वॉल्यूम फिक्स है तो इस सिलेंडर में जितना लिक्विड आ सकता है उतना ही खींचेगा और उतना ही लिक्विड ये बाहर कर सकता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि ये जो पंप है ना वो फिक्स क्वांटिटी ऑफ लिक्विड को ही पंप कर सकता है। आप समझना, बात समझना, क्योंकि इसका जो वॉल्यूम है, जो एक सिलेंडर का वॉल्यूम है, से मान लो एक लीटर है, यानी एक स्ट्रोक में ये एक लीटर सक कर रहा है और उसी को जब वो कंट्रैक्ट हो रहा है तो एक लीटर बाहर कर दे रहा है, समझना। और एक मान लो कि एक मिनट में वो पचास स्ट्रोक ले रहा है, तो फिफ्टी लीटर पर मिनट पर मिनट इसका वॉल्यूम हुआ। अब बताओ कुछ भी कर लो, चाहे इसका डिस्चार्ज लाइन, डिस्चार्ज लाइन मान लीजिए यहाँ पे था, इस डिस्चार्ज लाइन में एक कंट्रोल वाल्व था, सपोज कीजिए, जस्ट समझाने के लिए बोल रहा हूँ, इस तरह से नहीं होता, इसका और भी बहुत सारा इसमें कंपोनेंट होते हैं, बट मान लीजिए समझाने के लिए ये कंट्रोल वाल्व फोर्टी परसेंट था, ठीक है, ओपन था। अब मान लीजिए इसको मैं सेवेंटी परसेंट ओपन कर दिया, तो क्या ये फ्लो फिफ्टी लीटर पर मिनट से बढ़ सकता है? नहीं बढ़ सकता है। क्या होगा कि जो भी लिक्विड, जो ये तो जितना लिक्विड सक करेगा एक मिनट में, वो तो इसका stroke rate into stroke volume पे ही डिपेंड करेगा। एक स्ट्रोक में कितना वो वॉल्यूम सक कर सकता है उसी पे डिपेंड करेगा। तो स्ट्रोक वॉल्यूम चेंज नहीं किया, स्ट्रोक रेट चेंज नहीं किया, तो ये फ्लो कैसे बढ़ सकता है? ये नहीं बढ़ सकता है, ये वाला फ्लो नहीं बढ़ सकता है। इसका मतलब आप जब ये ओपनिंग बढ़ाओगे तो इसमें क्या होगा कि इस लाइन में जो फ्लूइड जो आ रहा था, मान लो कि जैसे ही ओपनिंग बढ़ाने से क्या होगा कि यहाँ पे फ्लूइड जैसे बाहर थोड़ा गया तो यहाँ प्रेशर घटा। अब जैसे प्रेशर घटेगा तो क्या होगा कि जो लिक्विड आ रहा है वो जो लिक्विड आ रहा है वो 50 का 50 लीटर ही आ रहा है, तो क्या होगा एक्चुअली में डिस्चार्ज लाइन का ही प्रेशर घट जाएगा, ठीक है, डिस्चार्ज लाइन का प्रेशर घट जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि इस ऐसे पंप का डिस्चार्ज लाइन में आप प्रेशर घटाओ या बढ़ाओ, कुछ भी कर लो, पंप से फ्लो चेंज नहीं होगा जब तक कि स्ट्रोक रेट और स्ट्रोक वॉल्यूम फिक्स है। इसलिए ऐसे पंप को कांस्टेंट फ्लो पंप भी बोलते हैं, ऐसे पंपों को कांस्टेंट फ्लो पंप भी बोलते हैं। तो कांस्टेंट फ्लो पंप जो होता है ना, इसलिए ऐसे पंप को बेसिकली जहां डिस्चार्ज रेट नियरली कांस्टेंट है, ठीक है, और नियरली सेम इवन मतलब डिस्चार्ज प्रेशर चेंज होने से फ्लो चेंज नहीं हो रहा है, तो इसको मतलब फ्लो एक कंट्रोल अमाउंट ऑफ वॉल्यूम जहाँ पे पंप करना है वहाँ पे यूज कर सकते हैं। इसलिए ऐसे पंपों को मीटरिंग पंप भी बोलते हैं। मोस्टली जो डोजिंग Pumps होते हैं ना, डोजिंग Pumps में इस तरह के पंप यूज होते हैं। हालांकि इसके बारे में और डिटेल में बात करते हैं, बट ये कंसेप्ट समझ लो कि पहले Positive displacement और Centrifugal Pump में वर्किंग प्रिंसिपल्स में क्या-क्या डिफरेंस है, इसको थोड़ा समझ लीजिए। तो फ़र्क क्या हुआ कि मान लीजिए एक Centrifugal Pump था, Centrifugal Pump था, ये डिस्चार्ज लाइन था, डिस्चार्ज लाइन में कंट्रोल वाल्व था। ऑब्वियसली मैंने बहुत ही सिंपल ढंग से समझाया। इस केस में मान लो ये 40% कंट्रोल वाल्व था ओपन, इसको मैं 70% ओपन कर दिया। 70% ओपन करने से क्या होगा, यहाँ पे डिस्चार्ज प्रेशर घटेगा। ऑब्वियसली मान लो कि यहाँ पे प्रेशर, यहाँ पे जस्ट जहाँ जिस वेसल में जाना चाह रहा था वहाँ का प्रेशर सपोज करो 5 केजी था, सपोज कीजिए 5 केजी प्रेशर था, तो ये कंट्रोल वाल्व में मान लीजिए 40% पे प्रेशर ड्रॉप हो रहा था 2 केजी और लाइन में प्रेशर ड्रॉप हो रहा था 1 केजी, तो यहाँ पे प्रेशर होगा 8 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अभी दूसरे केस में क्या हुआ, जैसे 70% कर दिए तो यहाँ पे इस कंट्रोल वाल्व में प्रेशर ड्रॉप तो बहुत कम हो जाएगा ओपनिंग ज़्यादा होने से, तो मान लीजिए यहाँ पे प्रेशर ड्रॉप कंट्रोल वाल्व में हो गया हाफ के जी, ठीक है, तो 5 और एक साढ़े पाँच और लाइन में प्रेशर ड्रॉप, तो यहाँ पे एक सेकेंड, तो, तो इस केस में क्या हुआ कि इस केस में जैसे ही आपने जो ओपनिंग जैसे बढ़ाया तो यहाँ पे क्या हुआ, एक तरह से रेजिस्टेंस यहाँ पे कम हुआ, रेजिस्टेंस जैसे कम हुआ तो इसके अक्रॉस जो है ना प्रेशर ड्रॉप कम हो जाएगा। प्रेशर ड्रॉप कम होके यहाँ पे प्रेशर हो सकता है 8 की जगह से सपोज करो साढ़े सात या 7 के जी हो गया, तो इधर जैसे ही प्रेशर कम होगा तो अंदर का जो फ्लूइड है वो आसानी से जल्दी बाहर निकलेगा, और जल्दी बाहर निकलेगा तो पंप में क्या होगा, वैक्यूम ज़्यादा क्रिएट होगा, ज़्यादा सक कर लेगा, यानी यहाँ ओपनिंग बढ़ाने से फ्लो बढ़ जाएगा। आप समझ रहे हो? इसीलिए Centrifugal Pump को जनरली कांस्टेंट हेड पंप बोला जाता है। हालांकि हेड चेंज होगा, प्रेशर थोड़ा बहुत तो चेंज जरूर होगा। क्या होगा कि बेसिकली आप कंट्रोल वाल्व में प्रेशर ड्रॉप तो कम हो गया, लेकिन फ्लो बढ़ने के कारण लाइन में प्रेशर ड्रॉप बढ़ जाएगा। तो अल्टीमेटली प्रेशर जो है ना, यहाँ का 5 के जी है तो यहाँ का अगर 8 के जी था तो साढ़े सात के जी, थोड़ा ही चेंज होगा, प्रेशर में ज़्यादा चेंज नहीं होगा, बट फ्लो बहुत बढ़ जाएगा। जबकि positive displacement pump को ना कांस्टेंट फ्लो पंप बोलते हैं, कांस्टेंट कैपेसिटी पंप बोलते हैं, क्योंकि वहाँ प्रेशर बहुत ज़्यादा चेंज हो सकता है। आप वाल्व का ओपनिंग ज़्यादा चेंज करोगे तो प्रेशर बहुत ज़्यादा चेंज हो सकता है, लेकिन फ्लो आपका वही का वही रहेगा। फ्लो तो इस पर डिपेंड करता है, ठीक है। इसीलिए अगर आप पंप परफॉर्मेंस कर्व की जो बात कर रहे थे, पंप परफॉर्मेंस कर्व और Centrifugal Pump और, अ, positive displacement pump की बात कर रहे, करोगे तो उसमें देखो पंप परफॉर्मेंस कर्व कैसे होता है। Pump performance curve head versus Q, ये positive displacement pump का, ए, सॉरी Centrifugal Pump का। और positive displacement pump का क्या होता है, ऐसे होता है एकदम स्ट्रेट। यानी क्या है, फ्लो तो फिक्स रहेगा, फ्लो तो नहीं चेंज होने वाला है, बट आप कंट्रोल, आप डिस्चार्ज लाइन का रेजिस्टेंस चेंज करोगे, कम ज़्यादा करोगे तो क्या होगा, प्रेशर कम ज़्यादा हो जाएगा। ऑब्वियसली अगर आगे आप रेजिस्टेंस क्रिएट कर दो, आगे चारों तरफ बंद कर दो, तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट सामने आ रहा है कि अगर मान लो डिस्चार्ज लाइन को आप पूरा ही बंद कर दो तो भी, तो भी वो Reciprocating एक्शन से, Reciprocating एक्शन से जितना जो फ्लूइड जो है वो सक कर रहा है उतना ही वो कंप्रेस करके बाहर तो निकालेगा ही।
और आपने आगे रास्ता बंद कर दिया तो उस लाइन में फ्लूइड जाते जाते प्रेशर बढ़ते ही जाएगा और एक तरह से प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ के उस लाइन को फाड़ दे सकता है। इसलिए यहाँ पे डिस्चार्ज लाइन में प्रेशर सेफ्टी वाल्व एकदम इम्पॉर्टेंट हो जाता है positive displacement pump में। हाँ, यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट बात है कि ये ज़रूर है कि आपका जो है जैसे डिस्चार्ज लाइन में प्रेशर बढ़ता चला जाएगा तो इस, ये तो Reciprocating एक्शन से इसको पिस्टन को आगे मूव करना ही है, तो जो भी फ्लूइड अंदर लिया उसको बाहर करना ही है, लेकिन चूंकि हायर प्रेशर पे इसको बाहर करना है तो इसलिए पंप के थ्रू जो मोटर का कैपेसिटी, मोटर से जो एम्पियरेज ले रहा था वो बढ़ जाएगा, यानी पावर रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगा। और पावर रिक्वायरमेंट बढ़ जाएगा तो इसका मतलब हो सकता है मोटर पे अगर ट्रिपिंग हो तो पहले ही ट्रिप हो जाए, और नहीं ट्रिप हुआ तो पीएसबी का जरूरत पड़ जाएगा, नहीं तो ये लाइन को फाड़ देगा। प्रेशर बढ़ता ही चले, इसलिए ग्राफ देखो ऐसे है, हालांकि ग्राफ इसका भी ऐसे होता है बहुत ज़्यादा जहाँ पे, लेकिन ये ऑपरेटिंग रीजन में रहता ही नहीं है। For all practical purposes positive displacement pump का कैरेक्टरिस्टिक कर्व ऐसे होता है। अब यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट बात, एक्चुअली हम एप्लीकेशन के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन पहले फंडामेंटल समझना जरूरी है कि दोनों टाइप के Pumps में क्या फ़र्क होता है, और different types of pumps के बारे में, working principle के बारे में भी हम आ, आ रहे हैं, लेकिन अभी इसको, इसका फंडामेंटल कंसेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके हम इसको पूरा डिटेल में अच्छे से समराइज़ कर पाएंगे। तो यहाँ तक तो ये समझ में आया। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पे समझ में आया कि अगर हम पावर कंजम्पशन के बारे में बात करें, पावर कंजम्पशन, पावर कंजम्पशन के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं तो ये बात समझ में आई। जनरली आपने अगर मेरा पुराना video देखा होगा, नहीं देखा होगा तो देख लीजिए, सारे इंपॉर्टेंट video है। उसमें अगर पावर कंजम्पशन होगा जो बेसिकली एफिशिएंसी पे भी डिपेंड करता है, और वो ये अल्टीमेटली ये होता है, मतलब पंप के थ्रू एनर्जी इतना इंपार्ट किया गया और एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई कर दोगे तो इतना पावर आपका रिक्वायरमेंट है मोटर को प्रोवाइड करना है। और ये आप देखो कि ये बेसिकली किस पे डिपेंड करेगा, ये डिपेंड करेगा डेंसिटी अगर फ्लूइड का बढ़ा दोगे तो पावर रिक्वायरमेंट बढ़ सकता है, फ्लो अगर पंप के थ्रू बढ़ा दोगे तो पावर रिक्वायरमेंट बढ़ सकता है, और डिस्चार्ज प्रेशर अगर बढ़ा दोगे, माने ज़्यादा लो हेड से हाई हेड पे अगर ले जाना है तो फिर आपका पावर रिक्वायरमेंट बढ़ सकता है। ठीक है, तो ऐसे केसेस में इस तरह से अगर पावर रिक्वायरमेंट अगर बढ़ रहा है तो अगर आप देखो Centrifugal Pump और positive displacement pump में क्या फ़र्क है। Centrifugal Pump का हेड वर्सेज क्यू ग्राफ ऐसे है और मोस्टली हम लोग इस जोन में काम करते हैं। इसका मतलब क्या है कि फ्लो चेंज होने से हेड बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होता है, तो इसलिए Centrifugal Pump में जो पावर रिक्वायरमेंट की बात आती है तो वो मोस्टली फ्लो पे डिपेंड करता है, यानी जैसे जैसे आप फ्लो बढ़ाओगे Centrifugal Pump से पावर रिक्वायरमेंट बढ़ता चला जाएगा। और वो क्या है कि, अ, अगर बहुत ज़्यादा आप फ्लो लोगे तो हो सकता है कि मोटर ट्रिप हो जाए, ठीक है, मोटर की कैपेसिटी लिए। Positive displacement pump की बात करो, Positive displacement pump में तो फ्लो तो कांस्टेंट होगा, फ्लो कांस्टेंट हो गया तो इसका मतलब क्या है, फ्लो कांस्टेंट हो गया तो इसका मतलब पावर जो है इस पर तो डिपेंड ही नहीं कर रहा है, फ्लूइड का डेंसिटी तो सेम ही है। यानी जैसे जैसे आपका डिस्चार्ज प्रेशर बढ़ाओगे पावर रिक्वायरमेंट बढ़ता चला जाएगा। दोनों में फर्क है, आप समझना किस तरह से काम कर रहा है। फ्लो पे मोस्टली डिपेंड करता है power requirement centrifugal for for all practical purposes. ऐसा नहीं कि आप डिस्चार्ज प्रेशर थोड़ा बढ़ा दिया, आप सोचा कि थोड़ा सा मैं कंट्रोल वाल्व खोल रहा हूँ, ज़्यादा कर रहा हूँ इस तरह से। चाहे मान लो आप सोचो कि मैं सक्शन प्रेशर सपोज करो ना, मैं समझ रहा हूँ कि ये पंप है, आप सोचो कि मैं सक्शन प्रेशर एक के जी था उसको मैं दो के जी कर दे रहा हूँ और डिस्चार्ज प्रेशर सेम रख रहा हूँ, तो आप सोचोगे क्या है कि मेरा हेड रिक्वायरमेंट पंप के थ्रू घट गया, तो हेड रिक्वायरमेंट पंप के थ्रू घट गया तो पावर रिक्वायरमेंट घट जाएगा। नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होगा, बहुत कम, उसका इंपैक्ट बहुत कम आएगा। मोस्टली ये फ्लो पे डिपेंड करेगा, फ्लो अगर सेम है तो मोर और लेस पावर रिक्वायरमेंट सेम रहेगा, ठीक है। तो ये सारे कंसेप्ट के बारे में अभी हम लोगों ने बात किया है। ये वीडियो बहुत लंबा होता जा रहा है और टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, बेसिक कंसेप्ट इसका बहुत इंटरेस्टिंग है। सेकंड पार्ट में इसका डिटेलिंग करते हैं, वहाँ पे फिर और डिफरेंट टाइप के Reciprocating Pump का working principle समझेंगे और फिर समझेंगे कि कौन सा पंप कहाँ पे यूजफुल होगा, इसका एप्लीकेशन के बारे में भी बात करेंगे। और भी बहुत सारे इसका डिफरेंसेस है Centrifugal Pump और Positive displacement pump, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा होगा। एनिमेशन समझना जरूरी है, अगर आपको यह अभी भी ऐसे नहीं समझ पा रहा तो एनिमेशन वीडियो यूट्यूब पे ज़रूर पढ़ें, आप देख लीजिए, बट वहाँ पे कंसेप्ट अच्छे से नहीं समझाया गया, कंसेप्ट आप यहाँ से समझ सकते हैं। Thank you.